हेलो फ्रेंड्स आज में लेकर आई हूँ मत्रा के पेड़े ये बहुत ही आसान तरीका है बनाने का इसमें कोई ज्यादा इंग्रीडियंट्स की भी जरूरत नहीं पड़ती है तो चलिए बनाने चलते हैं मत्रा के पेड़े सबसे पहले हम मावा लेंगे मैंने आधा किलो घर का बना हुआ मावा यूज़ किया है कहीं कहीं से खुआ भी बोलते हैं तो सबसे पहले मावा को लेकर कड़ाई में डालेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको अच्छी तरह से भून लेंगे हमें इसे लगातार चलाते हुए ही भूनना है खुए को हमें लगातार तब तक भूनना है जब तक यह अपनी तली ना छोड़ दे पस इसी कंसिस्टेंसी में हम दो से तीन मिनट खुए को और भूनेंगे गैस को आफ करेंगे गैस को आफ करने के बाद इसी कढ़ाई में एक थोड़ा साम एक बार और हिला देंगे इस तरह से जिससे की चार तरफ से अच्छी तरह सिख जाए फेसको ठंडा होने देंगे देखी खुए बिल्कुल ठंडा हो गया है अब इसमें हम खांड मिला रहे हैं कहीं कहीं इसे तगार भी बोलते हैं इसी के साथ इसमें हम चौथाई चम्मच इलाइची पाउडर मिलाएंगे शुगर आप अपने स्वाद के अनस्वार मिलाईए इसमें मैंने चौथाई कप शुगर मिलाई थी आधा किलोग हुआ मैं इस सभी को अच्ची तरह से हम मिक्स कर लेंगे देखिए इस तरह से हमें दो तयार करना है खुए का हमारा खुवत बिल्कुल तयार है पेड़े के लिए अब इसकी छोटे-छोटे खुए की पोर्षन तोड़ेंगे और इस तरह से हतेली की इसको राउंड राउंड करके इस तरह से इसकी शेप देंगे शेप आप अपनी पसंद से दे सकते हैं मैंने गोल दिया है अब सूखी चीनी में चीनी के बुरादे में इसको हम लपेट लेंगे इसी तरह से हम सारे पेड़े तैयार करेंगे यदि आपको ये पेड़े की रेस्पी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन किलिक करना ना भूले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स करके बताए ये रेस्पी आपको कैसी लगी एक नई रेस्पी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी तक तक किलिक देखते रहें अविगन फूड बोग बाई